किसी भी शहर की सुंदरता में चार चांद लगाने वाले श्रद्धा स्थान ही नगर प्रशासन की उपेक्षा का जीता जागता उदाहरण बने तो क्या कहिए ऐसी कार्यप्रणाली को।
ऐसी अनास्था का शिकार हो रहे हैं शहर के श्रद्धा स्थान में मराठी भाषा के शेक्सपियर कहे जाने वाले राम गणेश गडकरी की समाधि स्थल परिसर को नगर प्रशासन द्वारा किए गए कटीले तारों का सुरक्षा कटघरा पूरी तरह से नदारत है। समाधि के सौंदर्य हेतु लगाया गया ग्रेनाइट का पत्थर और मार्बल जगह जगह से टूटा पड़ा है। साथ ही समाधि स्थल के करीबी अतिक्रमणकारी इस समाधि स्थल और परिसर में अपने कपड़े सुखाने और चूल्हे जलाकर शायद खाना भी बनाने लगे हैं और नगर प्रशासन का ऐसे ही लच्चर रवैया रहा तो कुछ दिनों में समाधि पर भी अतिक्रमण होते देर नहीं लगेगी। यही हाल इस महान नाटककार और भाषा प्रभु राम गणेश गडकरी के पुतले का है, जहां दिन में फलों और साग सब्जी की दुकानें इस पुतलों को घेर रहती है। वहीं रात होते ही यह पुतला स्थल का रूपांतरण कूड़ेदान में हो जाता है और देखते ही देखते यहाँ साग भाजी, होटल, चाय टपरियों से निकलने वाले सड़क युक्त कूड़े का ढेर लग जाता है। यही हाल देश के लिए अपनी जान न्यौछावर कर देश को आज़ादी दिलाने वाले शहर के महान देशभक्तों की स्मृति में बना बाजार चौक स्थित जयस्तंभ अपने अस्तित्व पर आंसू बहा रहा है। यहाँ भी अतिक्रमणकारी जयस्तंभ में लगे सिंहों के पैरों में अपने दुकानों की रस्सियां बांधे रखते हैं ताकि ये शेर यहाँ से कहीं भाग न जाए। कुछ वर्ष पहले नगर प्रशासन द्वारा उक्त स्थल पर किया गया सौंदर्यकरण, झरना और विद्युतीकरण अब नदारत होकर धूल, गंदगी और अनास्था का शिकार होकर अपने अस्तित्व पर आंसू बहा रहा है। वहीं नगर प्रशासन के मुख्य द्वार के सामने स्थित महात्मा गांधी के पुतले का सुरक्षा कटघरा किसी अज्ञात वाहन की टक्कर मार देने से महीनों से टूटा पड़ा है। वहीं किसी आयोजन पर महात्मा गांधी को पहनाए गए हार कई दिनों तक सूखे पड़े रहते हैं तो पुतले पर पड़ी धूल की परत निरंतर इस पवित्र पुतले की शोभा बढ़ाते रहती है। फरवरी 2022 से नगर परिषद में प्रशासकीय राज होने से अब जनप्रतिनिधियों को इन सभी से क्या लेना देना। वहीं पूर्णकालीन मुख्य अधिकारी हर्षला राणे के तबादले के बाद से करीब तीन माह में तीन अस्थायी प्रभारी मुख्य अधिकारियों की उपस्थिति में जैसे तैसे नगर प्रशासन का कार्य चल रहा है और नगर पालिका के स्वच्छता विभाग के साथ साथ सारे आला अधिकारी अपने कार्यों में इतने व्यस्त हैं कि उनके पास शहर की अन्य जन समस्याओं की ओर ध्यान देने तक का समय नहीं। हालात ऐसे बन रहे हैं तो शहर का तो भगवान ही मालिक है। INBCN news के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की ग्राउंड रिपोर्ट।